amitabh bachchan Bollywood इंडस्ट्री के सबसे बड़े सितारों में से एक माने जाते हैं। सुपरस्टार amitabh bachchan के पूरे परिवार पर हर किसी की नज़र रहती है। ये स्टार परिवार हर वक्त ही लाइमलाइट में रहता है। आलम यह है कि सुपरस्टार amitabh bachchan के परिवार को कई अजीबोगरीब विवादों का भी सामना करना पड़ा। इसलिए हम आपको बच्चन परिवार के डार्क सीक्रेट के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसे जानने के बाद आप भी हैरान रह जाएंगे। हालांकि ये सीक्रेट्स कितने सही है और कितने गलत, इसकी कोई जानकारी नहीं है। तो बच्चन परिवार के डार्क सीक्रेट जानने के लिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक बने रहें और अगर आप भी amitabh bachchan के चाहने वालों में से एक हैं तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। नंबर एक, amitabh bachchan ने भरी महफिल में किया था बहू ऐश्वर्या को किस। सुपरस्टार amitabh bachchan अपनी बहू aishwarya rai bachchan से अब काफ़ी दूरी बनाए रखते हैं। इसकी वजह ये वायरल तस्वीर है जिसमें एक इवेंट के दौरान ऐश अपने ससुर के कानों में कुछ बोलती दिख रही थी। हालांकि लोगों ने इसे गलत एंगल को कैच कर अफवाह फैलाना शुरू कर दिया कि amitabh bachchan ने अपनी बहू ऐश्वर्या को लिप किस किया। नंबर दो, तलाकशुदा है amitabh bachchan की बेटी shweta nanda. इतना ही नहीं, amitabh bachchan की बेटी shweta bachchan नंदा को लेकर भी मीडिया में काफ़ी खबरें सामने आई थी। दावा किया गया था कि shweta bachchan नंदा ने अपने पति निखिल नंदा से तलाक ले लिया है, इसी वजह से वह अपने पति से अलग मुंबई में रहती है। हालांकि ऐसा नहीं है, shweta bachchan नंदा अपने बिजनेस की वजह से मुंबई में ज़्यादा वक्त बिताती है। नंबर तीन, jaya bachchan और shweta bachchan के बीच है नफरत का रिश्ता। खबरें तो ऐसी भी सामने आई थी कि jaya bachchan की उनकी बेटी shweta bachchan के साथ अच्छे रिश्ते नहीं हैं, दोनों के बीच मनमुटाव है। इसकी वजह ये बताई जाती है कि jaya bachchan और amitabh bachchan ने अपनी बेटी की शादी कम उम्र में ही कर दी थी। हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं है, jaya bachchan और shweta bachchan एक दूसरे के बेहद करीब हैं। नंबर चार, ऐश्वर्या को फूटी आंख नहीं भाती shweta bachchan नंदा। अदाकारा ऐश्वर्या की अपनी ननद shweta bachchan नंदा के बीच भी खटपट की खबरें सामने आती रही है। रिपोर्ट्स का दावा है कि दोनों के बीच अच्छे रिश्ते नहीं हैं। इन खबरों ने उस वक्त तूल पकड़ा जब shweta nanda ने अपनी पार्टी में abhishek bachchan की एक्स करिश्मा कपूर को इनवाइट किया था। abhishek bachchan और करिश्मा कपूर शादी करने वाले थे। सगाई के बाद उनका रिश्ता टूट गया था। इसके बाद दोनों परिवार के बीच खास अच्छे रिश्ते नहीं हैं, मगर करिश्मा कपूर आज भी shweta bachchan नंदा की अच्छी दोस्त है। ये बात बच्चन परिवार और ऐश्वर्या को खटकती है। नंबर पाँच, सास के साथ नहीं है ऐश्वर्या के अच्छे रिश्ते। aishwarya rai bachchan के साथ एक बार jaya bachchan ने मीडिया की जमकर क्लास लगा दी थी। पेपराजी उस वक्त ऐश्वर्या को नाम लेकर बुला रहे थे। इस मुद्दे ने काफ़ी तूल पकड़ा था। उस वक्त ऐश्वर्या भी अपसेट दिखी थी, जिसके बाद खबरें फैलने लगी कि दोनों के रिश्ते अच्छे नहीं हैं। नंबर छः, amitabh bachchan और abhishek bachchan के बीच बहू की वजह से हुई खटपट। aishwarya rai bachchan से शादी के बाद कई बार रिपोर्ट सामने आई थी कि amitabh bachchan और abhishek bachchan के रिश्ते में दूरी आ चुकी है। शादी के बाद दोनों बाप बेटे अलग-अलग रहने की प्लानिंग में हैं। हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये परिवार आज भी साथ रहता है। नंबर सात, amitabh bachchan ने जबरदस्ती किया था अमृता सिंह को किस। फिल्म स्टार amitabh bachchan को लेकर एक विवाद ये भी रहा है कि एक दफ़ा उन्होंने एक्ट्रेस अमृता सिंह को जबरदस्ती कथित तौर पर एक पार्टी में किस कर लिया था। खबरों के मुताबिक उस समय वो अमृता सिंह को पसंद करते थे। अमृता सिंह तब बड़ी स्टार थी। एक पार्टी में वो डैनी को देख इम्प्रेस हो गई और उनके साथ पार्टी में डांस करने लगी। यह अमृता के दोस्त amitabh bachchan को पसंद नहीं आई और उन्होंने पार्टी में ज़बरदस्ती अमृता को खींचकर जबरन किस कर लिया था। तो दोस्तों, बच्चन परिवार के डार्क सीक्रेट को लेकर आपका क्या कहना है? आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं।